आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। किम जोंग उन की बात करेंगे। गोलू मटोलू प्यारा बच्चा है ना, आप देख ही सकते हैं, बचपन में बहुत क्यूट रहे होंगे, लेकिन आज इन्होंने इसी प्यारे बच्चे ने पूरी दुनिया में हमेशा से किया है, इस बार भी पूरी दुनिया के नाक पे दम करके रखा हुआ है। कभी साउथ कोरिया में अलर्ट हो जाता है, कभी जापान में अलर्ट हो जाता है, पता नहीं कितना अलर्ट कर रहे हैं। देखो, अ, Geography की क्लास परसों से शुरू होगी बेटा, तो आठ को, आठ नवंबर को क्लासेस शुरू होंगी। Geography कूपन कोड यूज करो। इंडियन Geography का एक ऐसा कोर्स है मात्र तीन सौ रुपए का, सुनते ही आपके होश उड़ जाएँगे। ये एक ऐसा कोर्स है और आप मैप्स के थ्रू चीजें समझ जाओगे। So memory magic course for Geography, map बनाना आपको आ जाएगा। तो इसीलिए ये कोर्स को अवेल करो। टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना, उसके बिना क्लास नहीं हो पाएगी। ओके, देखो, अ, इकोनॉमिक सैंक्शंस हमने लगा रखे हैं। <laughs> नॉर्थ कोरिया बोलता है अरे भगे यहाँ से। इकोनॉमिक सैंक्शंस ना अपनी जेब में रख के घूमता हूं मैं। अमेरिका बोल रहा है नॉर्थ कोरिया पे प्रेशर बनाएँगे, इकोनॉमिक सैंक्शंस, ये फलाना धमाका, कुछ नहीं हुआ। धड़ाधड़ बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट कर रहा है। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम इनका और स्ट्रांग हो गया है, ठीक है ना। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बहुत जल्द बना लेगा, अमेरिका तक, अमेरिका तक पहुँच जाएगी। अब अमेरिका के पॉलिसी मेकर्स कह रहे हैं कि अरे ऐसे थोड़ी ना होता है, ये क्या कर रहे हो। आपको बता दूँ कि अभी साउथ कोरिया के ऊपर मिसाइलें दागी, ऊपर से गई मतलब, तो अमेरिका कह रहा है कि अरे हम भैया विजिलेंट स्टॉर्म अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो दिक्कत क्या है, तुम परेशान मत हो। यानी कि अमेरिका लगातार लल्लो चप्पो कर रहा है इस समय नॉर्थ कोरिया की कि हाँ, आपके ऊपर कोई खतरा नहीं आएगा, टेंशन ना लो आप। अब अमेरिका बोल रहा है कि चलो देखते हैं, अब इतने साल में हमने सैंक्शंस लगाए, अब देखते हैं कि किसको हमको ब्लेम करना है, पॉलिसी कहाँ पे गलत हुई। आपको बता दूँ कि जो जेफ जोसेफ डी थॉमस है, फॉर्मर यूएस डिप्लोमेट रहे हैं, बोले कि हम पूरी तरीके से फेल हो गए हैं और ये जनरेशनल पॉलिसी फेलियर है। ये जनरेशनल मतलब ज-, ये जो पॉलिसी हमने बनाई है ना, जनरेशंस भुगतेंगे, ठीक है। इंटायर जनरेशंस ने इसके ऊपर काम किया, फेल, खत्म। अब अगला स्टेप क्या होगा देखते हैं। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ साफ बोला है कि हमने सैंक्शंस लगाए थे, नॉर्थ कोरिया नहीं रखा, ये वेपन प्रोग्राम उनका बहुत तेजी से चल रहा है। और अब देखिए, अब सैंक्शंस पे तो कोई बात बनी नहीं, चाइना का रशिया का सपोर्ट है सीधा सीधा, तो जब सैंक्शन से बात नहीं बनी तो क्या होगा बताइए। हमला कर दो, हमला थोड़ी ना कोई ऐसे कर सकता। मैं डिसएग्री करूँगा कि जो आइडिया है सैंक्शंस फेल हुआ, सैंक्शंस फेल हुआ, उनका प्रोग्राम नहीं चला, लेकिन ये पूरी तरीके से ट्रू नहीं है। ये एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स ने ये रॉयटर्स को बात बताई है। और अगर sanctions, if sanctions didn't exist, तो तब तो बहुत मुश्किल हो जाती नॉर्थ कोरिया के लिए, मतलब हमारे लिए। आप समझिए कि हमने काफी हद तक नॉर्थ कोरिया को कंटेन करके रखा, यानी कि ये कहने का मतलब इनका ये है कि भले ही नॉर्थ कोरिया के पास खूब सारे वेपन्स हैं, लेकिन कम से कम उसने छोड़े तो नहीं। <laughs> ये क्या बात हुई यार, ये अजीबो गरीब बात। ये मतलब आप ऐसा है कि मैं ये बोल रहा हूं कि अरे यार वो परेशान थोड़ी ना करेगा, उसके घर में बस वो हथियार इकट्ठा करते जा रहा है, वो मिसाइल लेके आया है, वो टैंक लेके आया है, वो हेलीकॉप्टर लेके आया है, वो बम लेके आया है, मारेगा थोड़ी ना, कोई बात नहीं, हमने उसको रोक के रखा है। क्या बकवास है यार ये। अब United Nation Security Council council ने मल्टीपल रेजोल्यूशंस पास किए हैं कि हम सैंक्शंस लगाएंगे, सैंक्शंस लगाएंगे। कहा है का सैंक्शंस? सारे मेंबर स्टेट्स को इसको इंप्लीमेंट करना है। फॉर्मर ऑफिशियल्स एंड एक्सपर्ट्स ने बोला कि सैंक्शंस जो हैं वो कभी इंपोज ही नहीं किए गए, it was never imposed and enforced obviously. हम नॉर्थ कोरिया को नहीं कंटेन कर पाए हैं और ये हमको मानना पड़ेगा। रशिया चाइना है, सपोर्ट कर रहे हैं। जो टेंशन्स है ना अमेरिका चाइना की और यूक्रेन रशिया की, वो उसको इनएफेक्टिव कर रहा है। और नॉर्थ कोरिया जो है, it has long been forbidden to conduct nuclear test and ballistic ballistic missile launches. United Nation ने बोला था कि कोई भी न्यूक्लियर टेस्ट और बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च नहीं होगा नॉर्थ कोरिया में। हुआ ऐसा? सैंक्शंस 2006 से हैं न्यूक्लियर और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को रोकने के लिए, फंडिंग को खत्म करने के लिए। ऐसा कुछ नहीं हुआ। हालांकि अभी coal, iron, lead, textile, sea food ये सब इस पे बैन लगा हुआ है कि नॉर्थ कोरिया को कोई नहीं बेचेगा ये। लेकिन फिर भी नॉर्थ कोरिया सैंक्शंस को ताक में रख रहा है। रशिया और चाइना नॉर्थ कोरिया को बैक कर रहे हैं। तो भैया रशिया और चाइना पे सैंक्शंस लगाओ। जब तक यूनाइटेड नेशन ऐसे कदम नहीं उठाएगा, बंद कर दो चाइना, बोलो कि आज के बाद तुम्हारा कुछ खरीदेंगे नहीं, बाहर में जाओ। <laughs> लेकिन इतनी हिम्मत है? सब पैसे का खेल है बाबू भैया, पैसे का चक्कर बाबू भैया, पैसे का चक्कर, समझे? और चाइना और रशिया को हम सबको पता है कि कितना ज्यादा नॉर्थ कोरिया को वो लेवरेज देता है। चाइना नॉर्थ कोरिया को एक उसकी तरह यूज करेगा, देखिएगा, नेगोशिएशन की तरह। और रशिया भी हो सकता है कि बेटा अगर ज्यादा तुमने कुछ गड़बड़ की तो नॉर्थ कोरिया को छोड़ देंगे तुम्हारे ऊपर। ये चीज है। एंथनी रुगेरियो जो कि नॉर्थ कोरिया सैंक्शंस को हेड कर रहे थे, उन्होंने बोला कि देखो हम मतलब हमने उनको परसुएट किया है ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन, और जब ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप का दूसरा साल था तब हम काफी हद तक परसुएट कर लिए, लेकिन उसके बाद जो भी हमने कोशिश की थी वो सब मिट्टी में मिल गई ट्रंप और किम जोंग उन की। कुछ क्रिटिक्स ये कहते हैं कि सैंक्शंस जैसे मतलब सैंक्शन एक्सपर्ट जोशुआ स्टैंटन, इन्होंने बोला कि ट्रंप और बाइडन दोनों का ही फॉल्ट है, आप चाइना के ऊपर प्रेशर डाल ही नहीं पाए, है ना। अगर आप चाइना के ऊपर प्रेशर डालते तो काफी हद तक कंटेन कर ले जाते आप, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं। Sanctions we don't enforce don't work, we haven't been enforcing them since mid 2018। 2018 के बाद से हमने छोड़ दिया कि कोई सैंक्शन भी है, और वहीं से ही नॉर्थ कोरिया 2018 से लगातार नॉर्थ कोरिया मिसाइल टेस्ट कर रहा है।
ये चीज है। तो बेसिकली जो चाइनीज बैंक्स हैं, जो पैसा दे रहे हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, किम जोंग उन को पैसा पहुंचा रहे हैं, आपको उनके ऊपर नकेल कसनी चाहिए। डी थॉमस आर्ग्यू करते हैं, ये अगेन एक एक्सपर्ट है, उन्होंने बोला कि we have some call nuclear option of going after Chinese banks. हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं जिससे हम चाइनीज बैंक्स को कंटेन कर सकते हैं। अब जैसे बहुत बड़े चाइनीज इंस्टीट्यूशंस हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम से हटा दो, स्विफ्ट से और बाकी से हटा दो, खत्म। लेकिन ये बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी, it will be catastrophic consequence, not just for the Chinese but for the US and global economies. उन्होंने कहा है कि हम चाइना के पूरी तरीके से कार्रवाई कर सकते हैं। जिस दिन चाइना पे सैंक्शन लगाया उस दिन चाइना गया, लेकिन पूरी दुनिया के, पूरी दुनिया जाएगी उसके साथ, क्योंकि आज चाइना पे के ऊपर बहुत हद तक पूरी दुनिया डिपेंडेंट है। तो we can not go full bore against Chinese over North Korea. हालांकि पॉसिबिलिटी रहेगी, बट ये बहुत ही रिस्की है और ये लास्ट हो, समझ रहे हो, लास्ट ऑप्शन हो ये। लेकिन स्टिल हमको कुछ ना कुछ तो तरीका निकालना पड़ेगा। अगर आप चाइनीज बैंक्स को सैंक्शन करते हैं, you wouldn't get the North Korean to, to change. हो सकता है चाइना को सैंक्शन लगाने के बावजूद नॉर्थ कोरिया चेंज ना हो, कहीं ना कहीं से उनको पैसा मिलता ही रहेगा। कुछ एक्सपर्ट्स ये आर्ग्यू करते हैं कि वॉशिंगटन को अब नॉर्थ कोरिया को रिकॉग्नाइज करने चाहिए कि अब जो है सो है, और न्यूक्लियर को वो कभी वो डिसआर्म नहीं कर पाएंगे। अब नॉर्थ कोरिया एक न्यूक्लियर पावर है, अब भूल जाए अमेरिका और अब आगे बढ़े। जैसे भारत है, पाकिस्तान है, अमेरिका है, रशिया है, चाइना है, यूके है, फ्रांस है, ये आठ न्यूक्लियर नेशंस है, नॉन न्यूक्लियर इसराइल है। तो जैसी पॉलिसी उनके खिलाफ बनाता है वैसी हम नॉर्थ कोरिया के खिलाफ भी बनाए तो बेटर होगा। I do think we can buy things other than disarmament with our economic leverage. ये जेफरी लुइस का कहना है, जो कि अगेन एक एक्सपर्ट है। हालांकि आगे जो एक देखो, मेरे घर के बगल में एक मकान बन रहा है, पता नहीं कितना माला मकान पूरा आसमान तक लेके जाएंगे, तो थोड़ा सा, और ऊपर से आज मैं स्टूडियो भी नहीं गया हूं, तो हो सकता है थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस है। यहाँ के एक सीनियर ऑफिशियल ने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के ये बोला है कि ये जो sanctions it was not just punitive, लेकिन ये इंटरनेशनल कम्युनिटी था कि पूरी दुनिया एक यूनाइटेड है, पूरी दुनिया को दिखाने के लिए कि हाँ हम यूनाइटेड है। तो no country is calling for.